Hello everyone, last lecture में हम लोग reflection थ्रू प्लेन सरफेस पढ़े थे और आज हम reflection एट spherical surface के बारे में स्टडी करने वाले हैं। तो रिफ्लेक्शंस जो हमने प्लेन सरफेस के बारे में पढ़ा था उसमें हमने बहुत सारे रूल्स देखे थे और उस रूल्स को वन बाय वन हमने स्टडी किया था कि कौन-कौन से रूल्स उसमें फॉलो किए जाते हैं। उसके बाद सेकेंड लेक्चर जो हमने देखा था उसमें कुछ न्यूमेरिकल्स मैंने दिए थे और उस न्यूमेरिकल्स को डिस्कस किया था जो रिलेटेड था प्लेन सरफेस से। अब होता क्या है कि reflection में हमने देखा कि एक लाइट जाके स्ट्राइक करता है किसी सरफेस से और फिर वो वापस चला आता है। तो ये जो पूरी कहानी है लाइट के स्ट्राइक करने की और वापस आने की, सामने वाला जो सरफेस है, जिस सरफेस पे लाइट स्ट्राइक कर रहा है, वो ज़रूरी नहीं हो कि हमेशा प्लेन हो। हो सकता है कि वो स्फेरिकल हो, किसी और शेप का हो। तो हमारे जो सिलेबस में है वो हमें दो तरह के पढ़ने हैं, एक प्लेन सरफेस के थ्रू reflection पढ़ना है और दूसरा spherical surface या हम बोल सकते हैं कर्व्ड सरफेस। तो प्लेन सरफेस हमने पढ़ लिया था, अब हम कर्व्ड सरफेस यानी spherical surface के बारे में पढ़ेंगे कि इसके थ्रू जब reflection होता है तो कौन-कौन सी उसकी प्रॉपर्टीज़ होती है, कौन-कौन से रूल्स को वो फॉलो करता है, क्या-क्या और उसके अंदर कहानियाँ होती चली जाती है। ये एक तरह से पूरा का पूरा एक reflection का स्टोरी है। लाइट के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, लाइट के बारे में समझ रहे हैं, लाइट के बारे में जान रहे हैं। ये पूरा जो चैप्टर है optics का, इसमें हमें लाइट से अपनी जान पहचान करानी है, लाइट से हमें मिलना है, समझना है लाइट को कि लाइट जब किसी सरफेस पे पड़ता है तो क्या होता है, क्या नहीं होता है, उन सारी चीज़ों के बारे में ये समझना है। Daily day to day life में हम इन सारी चीज़ों को देखते हैं कि कैसे reflection होता है, कैसे रिफ्रैक्शन होता है। आगे हम लोग रिफ्रैक्शन भी पढ़ेंगे, उसको भी हम अपने डे टू डे लाइफ के बारे में लाइफ में देखते हैं। reflection भी हम देखते हैं, प्लेन सरफेस के थ्रू भी देखते हैं और कर्व सरफेस के थ्रू भी देखते हैं। जो साइड मिरर हम लोग यूज़ करते हैं किसी भी व्हीकल में वो कर्व सरफेस होता है, और जो घर में अपने आप को देखने के लिए हम मिरर यूज़ करते हैं वो एक तरह का प्लेन मिरर होता है। तो उस प्लेन मिरर की प्रॉपर्टीज़ हमने देखी थी कि क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ है, किस तरह की इमेज को वो फॉर्म करता है, नंबर ऑफ इमेज क्या होगा, कैसे अरेंज करेंगे, तो इन सारी चीज़ों के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में अपने देखा था। और इस लेक्चर में हम spherical surface से रिलेटेड देखेंगे। वैसे ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है ये आप ऑलरेडी क्लास टेंथ में इसमें बहुत सारी चीज़ों को आप जानते हो। स्फेरिकल मिरर से आप पहले से जानते हो स्फेरिकल मिरर को कि स्फेरिकल मिरर क्या होता है या कर्व्ड मिरर को हम कितने टाइप में डिवाइड करते हैं, स्फेरिकल मिरर के कितने टाइप्स हैं, कर्व्ड मिरर में एक स्फेरिकल होता है, एक सिंपल कर्व सिलिंड्रिकल वगैरह, ये सारी चीज़ें आप बेसिक सारा आइडिया आपने टेंथ में पढ़ा हुआ है।
लेकिन कुछ चीज़ों को हम लोग रिकॉल करेंगे और कुछ चीज़ों को और advance लेवल तक लेके जाएंगे। अभी इस लेक्चर में जितना कुछ भी आपको मिलने वाला है सब आपको लगेगा कि आपका पढ़ा हुआ है, कुछ भी नया इसमें नहीं मिलने वाला है। एक दो पॉइंट्स हो सकते हैं कुछ नए मिले, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और हम लोग स्टार्ट करते हैं स्फेरिकल मिरर, यानी reflection थ्रू स्फेरिकल मिरर। ध्यान से सुनिए कहानी को, अच्छे से याद रखिए, एक बार सुन लीजिए याद हो जाएगा। और साथ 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 नोट्स को भी देखते जाइए, आपको सारी चीज़ें क्लियर होते चली जाएंगी। सो स्टार्ट कर। तो सबसे पहली बात आती है कर्व्ड मिरर के बारे में। तो ये कर्व्ड मिरर क्या होता है, देखिए it is a part of, यहाँ पे हमारे पास कर्व्ड मिरर हमें दिख रहा है। क्या होता है ये कर्व्ड मिरर, उसके बारे में समझेंगे। क्या बोल रहा है कि it is a part of transparent hollow sphere whose one surface is polished. यानी क्या बोला कि एक हॉलो स्फीयर ले लेते हैं हम लोग और उस हॉलो स्फीयर के एक पार्ट को कट कर देते हैं और कट करने के बाद किसी एक सरफेस को हम पॉलिश्ड कर देते हैं। तो एक सरफेस को पॉलिश्ड कर देते हैं तो वो सरफेस नॉन रिफ्लेक्टिंग हो जाता है, वहाँ से वहाँ पे लाइट इंसिडेंट नहीं होता है। और दूसरा सरफेस जो अनपॉलिश्ड सरफेस है वहाँ लाइट इंसिडेंट होता है, स्ट्राइक होता है और रिफ्लेक्ट हो जाता है। यानी क्या हुआ कि वो जो हमने एक पार्ट लिया है हॉलो स्फीयर का और उस हॉलो स्फीयर को जब हमने पॉलिश कर दिया तो लाइट उससे एक तरफ से दूसरे तरफ नहीं जाता है। इसीलिए हमें दिख रहा है कि लाइट यहाँ आ रहा है और फिर स्ट्राइक करता है, स्ट्राइक करने के बाद वो दोनों लाइट आ रहा है, दोनों रिफ्लेक्ट हो जाता है। कहाँ जाता है वो फोकस पे मिलता है। और यहाँ पे भी लाइट हमें दिख रहा है कि लाइट आया, ये इंसिडेंट हुआ, यहाँ इंसिडेंट हुआ और फिर यहाँ ये दोनों रिफ्लेक्ट हो गया। तो लाइट स्ट्राइक हो रहा है, रिफ्लेक्ट हो रहा है। अब ये जो होता है कर्व्ड सरफेस, ये दो तरह का होता है। एक में देखिए आउटवर्ड वाला जो पोर्शन है वो पॉलिश्ड है, ये वाला पोर्शन आउटवर्ड वाला पोर्शन पॉलिश्ड है। दूसरे में इनवर्ड वाला पोर्शन पॉलिश्ड है। तो जिसमें आउटवर्ड पोर्शन पॉलिश्ड होता है उसको हम लोग बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं कनकेव मिरर। और जिसमें इनवर्ड पोर्शन पॉलिश्ड होता है उसको बोलते हैं कन्वेक्स मिरर। तो ये हमारे पास फर्स्ट वाला हो गया कनकेव मिरर और ये हो गया कन्वेक्स मिरर। अब इस, इससे स्फेरिकल मिरर यानी कर्व्ड मिरर से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स है जिसको हमें जानना है। और कौन-कौन से पॉइंट्स हैं, सम डेफिनेशंस में हम लोग उसको देखेंगे। पहला पॉइंट है हमारे पास पोल, कि पोल क्या होता है। देखिए यहाँ मिरर में हमने पी से इंडिकेट किया है इस पोल को, यहाँ पे भी आपको दिखेगा पोल, यानी ये पूरा का पूरा जो कर्व्ड पार्ट है, इस कर्व्ड पार्ट में, इस पूरे कर्व्ड पार्ट में आपका जो मिड पॉइंट है उसको हम लोग पोल बोलते हैं। उसके बाद आता है centre of curvature. Centre of curvature of a sphere of which the mirror is a part, यानी ये पूरा का पूरा एक स्फेयर है और इससे कट करके हमने बनाया है इस मिरर को। तो इस पूरे स्फेयर का जो सेंटर होता है उसी को हम लोग बोलते हैं centre of curvature of mirror. बात करते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर की। तो ये जो पोल है, जो पोल हमने देखा ये पी से जिसको हमने डिनोट किया यहाँ पे, और इस पोल और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच का जो डिस्टेंस है ये वाला, इस डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर। यहाँ पे भी देखिए ये पोल और ये सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस है उसको बोलते हैं हम लोग रेडियस ऑफ कर्वेचर। आगे बात करते हैं, आगे एक और पॉइंट आता है, फोर्थ में चलते हैं। तो फोर्थ में क्या बोल रहा है, प्रिंसिपल एक्सिस की। ये प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है, बोल रहा है कि line joining passing through the P and C, एक लाइन जो पी और सी से पास कर रहा है और उस दोनों को ज्वाइन कर रहा है, किसको किसको, पी और सी को, तो उस लाइन को हम लोग क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस। देखिए अभी जो हम लोग पढ़ रहे हैं, अगर आप इसका केवल ऑडियो भी सुन ले तो आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और आप अच्छे से इस चीज़ों को याद रखोगे। मेमोराइज करने, करने के लिए आप इसको बार-बार सुनते रहोगे तो ये याद हो जाएगा। अगर आपको याद नहीं होगा तो ऑलरेडी आपने इस, इसको पहले याद किया होगा टेंथ क्लास में, उसके बावजूद हम लोग फिर से इसको देख रहे हैं। बात करते हैं फोकस की। फिफ्थ पॉइंट पे आते हैं, हमारे पास आता है फोकस। फोकस क्या होता है, क्या बता रहा है, an an image point on a principal axis for which object is at infinity. देखिए इसमें बोल रहा है, ऐसे हम लोग और भी बहुत सारा तरीका है फोकस को डिफाइन करने का, लेकिन हम इस अगर इसके अकॉर्डिंग देखें तो क्या बोल रहा है कि an image point on a principal axis, एक ऐसा पॉइंट, देखिए यहाँ से लाइट जब पैरेलल आता है और पैरेलल आने के बाद वो रिफ्लेक्ट करता है और जिस पॉइंट पे प्रिंसिपल एक्सिस को कट करता है उसको हम लोग बोलते हैं फोकस। पैरेलल लाइट इन्फिनिटी से आता हुआ है, रिफ्लेक्ट करने के बाद जिस पॉइंट पे प्रिंसिपल एक्सिस को कट करता है या अपीयर टू कट होता है, इसमें कट करेगा, इसमें अपीयर टू कट होगा, तो उसको हम लोग बोलेंगे फोकस। नेक्स्ट फोकल लेंथ। तो पोल, इस पोल, ये जो पोल है और फोकस, इस दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसको बोलते हैं फोकल लेंथ। पोल और फोकस के बीच के डिस्टेंस को बोलते हैं फोकल लेंथ। अब एक चीज़ और देखिए, इसमें रेडियस ऑफ कर्वेचर में हम लोग देखें कनकेव मिरर का रेडियस ऑफ कर्वेचर बोल रहा है नेगेटिव, कन्वेक्स का पॉजिटिव और प्लेन मिरर का बोल रहा है इन्फिनिटी।
प्लेन मिरर का जो केस आता है, यहाँ पे रेडियस ऑफ कर्वेचर की अगर हम बात करते हैं तो प्लेन मिरर कुछ ऐसा होता है, ये एकदम स्ट्रेट लाइन होता है। तो प्लेन मिरर में कोई रेडियस ऑफ कर्वेचर हम नहीं लेते, वो पूरा का पूरा कहाँ चला जाता है, इन्फिनिटी पे। तो उसके बारे में हमें नहीं सोचना है। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव कैसे होता है, आगे जब हम लोग साइन कन्वेंशन पढ़ेंगे तो वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि ये पॉजिटिव कब होता है और नेगेटिव कब होता है। देखिए आगे चलते हैं हम लोग। उसके बाद बता रहा है कि रिलेशन क्या होता है, relation between F and R. देखिए वैसे तो इन सारी चीज़ों का डेरिवेशंस है और डेरिवेशंस हमें करना भी है, बट अभी मैं उस डेरिवेशन को यहाँ स्किप कर रहा हूँ। एक अलग से वीडियोज़, एक अलग से ऑडियो वीडियोज़ में मैं उन सारे डेरिवेशंस को हम लोग कर लेंगे और वो मैं आपको बता दूंगा कि वो डेरिवेशंस कैसे आते हैं, ये आर बाई टू या जो भी आता है ये कहाँ से आता है, ये सब हम लोग करेंगे। तो इसमें जो रिलेशन हमारे पास होता है क्या होता है, एफ एंड आर के बीच में एफ जो होता है वो आर बाई टू होता है, यानी अगर आर को दो से डिवाइड कर देते हैं तो हमें एफ मिल जाता है। और इसमें भी साइन बता रहा है, साइन हम लोग देखेंगे। एफ क्या होता है, इसका प्लेन मिरर का ये पॉइंट, प्लेन मिरर का एफ हमेशा इन्फिनिटी होता है। पावर की बात करते हैं तो कन्वर्जिंग एंड डाइवर्जिंग एबिलिटी, किसी भी मिरर के, जब मिरर के पावर के बारे में डिस्कस किया जाए कि उस मिरर का पावर क्या है, तो वो कितना कन्वर्ज कर रहा है लाइट को और कितना डाइवर्ज कर रहा है कोई भी मिरर, उसको हम लोग बोलते हैं पावर। अब ये कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग क्या होता है, लाइट को एक पॉइंट पे मिलाना, जो कि कनकेव मिरर का काम होता है। डाइवर्जिंग मतलब लाइट को डेविएट कर देना। Aperture, effective diameter of light reflecting area, effective diameter of light reflecting area, इसको एपरेचर बोलते हैं। अगर इस तरह से देखें तो ये पूरा का पूरा, ये जो पूरा एरिया है जहाँ से पूरा लाइट रिफ्लेक्ट हो जाता है, ये वाला, इसको हम लोग बोलते हैं एपरेचर। अब एपरेचर में कुछ पॉइंट्स है जो आपको ध्यान रखना है। Intensity of image directly proportional होता है एरिया के, और एरिया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एपरेचर के स्क्वायर के। यानी यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि intensity of image directly proportional है एपरेचर के स्क्वायर के। अगर आपका एपरेचर जितना ज़्यादा बड़ा होगा, आपके इमेज की इंटेंसिटी उतनी ही अच्छी होगी। अब बात करते हैं फोकल प्लेन की। ये क्या होता है focal plane? A plane passing from the focus and perpendicular to the principal axis. मतलब ये जो फोकस पॉइंट है यहाँ से एक प्लेन ऐसे पास कर रहा है और ये किसके परपेंडिकुलर है, प्रिंसिपल एक्सिस के, तो उसको हम लोग बोलते हैं, हैं फोकल प्लेन। देखिए अब आ गया हमारे पास image formations and sign conventions के रूल्स। तो इमेज फॉर्मेशंस आपने पढ़ा होगा टेंथ में, साइन कन्वेंशन भी पढ़ा होगा, उसको हम लोग फिर से एक बार रिवाइज करेंगे। देखिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो फर्स्ट रूल साइन कन्वेंशन का क्या बोल रहा है, पहले हम लोग इमेज फॉर्मेशंस के रूल्स को देखें। तो इमेज फॉर्मेशंस में दो तीन रूल्स आपने पढ़े होंगे। पहला रूल कि अगर कोई भी पैरेलल रे आके मिरर से स्ट्राइक करता है और तब वो रिफ्लेक्ट होता है तो वो हमेशा फोकस से पास करता है। कोई भी पैरेलल है जो इन्फिनिटी से आ रहा है और प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, फिर से ध्यान दीजिएगा। कोई भी पैरेलल रे इन्फिनिटी से आ रहा है और वो मिरर से स्ट्राइक करता है, स्ट्राइक करने के बाद प्रिंसिपल एक्सिस को जिस पॉइंट पे कट करता है उसको फोकस बोलते हैं। और हमेशा ये ध्यान रखना है इमेज जब भी हम फॉर्म करेंगे कि जो भी रे जो इन्फिनिटी से आएगा, इन्फिनिटी से आने के बाद वो स्ट्राइक करेगा मिरर से, और मिरर से स्ट्राइक करने के बाद वो हमेशा फोकस से ही पास करेगा। That is the first rule. And the second rule की बात करें तो सेकंड में क्या बोल रहा है कि अगर हम फोकस से, यहाँ फोकस से किसी रे को हम इंसिडेंट कराते हैं तो after reflection that will be parallel to the principal axis. After reflection that will be parallel to the principal axis. That ये हो गया कनकेव के लिए, ये हो गया कन्वेक्स के लिए, ये फिर कन्वेक्स के लिए। यहाँ देखिए अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से कोई, सेंटर ऑफ कर्वेचर से कोई भी रे पास कर रहा है तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही रिटर्न चला आएगा, सेम पाथ पे रिफ्लेक्ट होगा। यहाँ पे भी ये अपीयर टू हो रहा है सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास और उसी पे वापस चला जाता है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट रूल हैं। और भी एक रूल है जिसमें हमने क्या देखा कि यहाँ पे मान लीजिए ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंट है, इस पे आके एक लाइट स्ट्राइक कर रहा है, फिर यहीं से वापस चला जा रहा है, ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्लेक्टेड रे। तो यहाँ अगर हम प्रिंसिपल एक्सिस को दिखाते हैं तो ये जितना एंगल उतना ये भी एंगल बनेगा। तो ये जितना एंगल से आता है उतना ही एंगल से चला जाता है अगर पॉइंट वो पोल पे आता है तो। तो ये चौथा होता है। लेकिन हमें जनरली इन तीनों से काम चल जाता है। ये तो लॉ ऑफ reflection को भी फॉलो करता है, इसलिए ऐसा होता है। तो इन तीनों को हमें ध्यान रखना है। कोई भी इमेज, कोई भी इमेज हमको बनाना होगा, कोई भी इमेज का फॉर्मेशंस करना होगा तो इन तीनों रूल्स को फॉलो करना होगा। और बहुत सारे न्यूमेरिकल्स जो हम लोग इस पे करने वाले हैं रिफ्लेक्शंस पे अभी, जो हमने अपने जूनियर क्लास टेंथ में नहीं किया था, वो सारे के सारे में हमें इमेज का फॉर्मेशंस करना होगा। सो अगर ये आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं याद है तो कष्ट कर लीजिए इसको याद करने का। और याद करने के बाद जब आप इसको न्यूमेरिकल्स में अप्लाई करेंगे तो न्यूमेरिकल्स बनाने में आपको आसानी होगी। सो क्या करना है, याद कर लेना है। बीच में आप चाहिए तो वीडियो को पॉज करके आप ये पूरे नोट्स को लिख सकते हो और नोट्स को लिखने के बाद आप आगे बढ़ जाओ। नेक्स्ट, आगे अगर हम लोग देखते हैं तो साइन कन्वेंशंस आते हैं। साइन कन्वेंशंस क्या होते हैं, देखिए पहला, all distance are measure from the pole. सारे के सारे डिस्टेंस जो होंगे वो हम मिरर के पोल से मेजर करते हैं। अब जो भी डिस्टेंस पोल से मेजर करेंगे वो पॉजिटिव नेगेटिव होगा। देखिए, distance measure in the direction of incident ray are taken as positive while in the direction of opposite to the incident ray are taken negative. कहने का क्या मतलब है कि जिस डायरेक्शन में हमारा इंसिडेंट रे आ रहा है उधर जितने भी डायरेक्शंस होंगे उसको पॉजिटिव लेंगे, उसके अपोजिट वाले को नेगेटिव लेंगे। ये आपको याद रखने के लिए आप ऐसे भी याद रखते हो कि कोऑर्डिनेट सिस्टम को हम कैसे लेते हैं। कोऑर्डिनेट सिस्टम में, कोऑर्डिनेट सिस्टम में हम लोग कैसे लेते हैं, देखिए यहाँ पे हम लोग उसको भी ऐसे होता है हमारे पास कोऑर्डिनेट सिस्टम, इसको हम पॉजिटिव लेते हैं, इसको हम वाई एक्सिस को पॉजिटिव, ये नीचे वाला जो पार्ट होता है वाई नेगेटिव और ये जो पार्ट होता है एक्स नेगेटिव। सिमिलरली यहाँ पे भी हम साइन को ले रहे हैं। देखिए ये जो पार्ट है हमारे पास, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, इधर नेगेटिव, इधर नेगेटिव, यानी प्लस वाई जो ऊपर में होता है उसको पॉजिटिव, जो नीचे आएगा उसको नेगेटिव, और जो लेफ्ट साइड में है उसको नेगेटिव और जो राइट साइड में है उसको पॉजिटिव है। एक तरह से देखें तो इंसिडेंट रे की तरफ आ रहा है उसको पॉजिटिव और बाकी को हम नेगेटिव ले रहे हैं जो इंसिडेंट के अपोजिट में है। थर्ड पॉइंट में भी वही बता रहा है, distance above the principal axis are taken and taken positive and below the principal axis are ये अबव ये below. Same sign convention are valid for the lenses. यही साइन कन्वेंशन हम लोग लेंस के लिए भी यूज़ करते हैं, ये आप पहले से भी जानते हो। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था, हम लोग को ये पढ़ना था। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए इस साइन कन्वेंशन के थ्रू हमने कुछ चीज़ों को देखा है कि साइन कन्वेंशन का एक using the problem, using following sign while solving the problem. जब प्रॉब्लम को हम सॉल्व करेंगे तो ये सारे के सारे साइन कन्वेंशन हमको ध्यान रखने होंगे। एक डाटा है, आप इसको देख सकते हो। प्रॉब्लम्स के समय हम लोग यूज़ करेंगे। डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट को यू से रिप्रेजेंट करते हैं, डिस्टेंस ऑफ इमेज को वी से, डिस्टेंस फोकल लेंथ को एफ से, हाइट को ओ से, इमेज हाइट को आई से, radius of curvature R, magnification को एम से। सारा साइन दिया हुआ है कि कब कौन सा पॉजिटिव होगा, कब नेगेटिव होगा, किस तरह का इमेज बनेगा, रियल इमेज बनेगा तो क्या होगा, वर्चुअल बनेगा तो क्या होगा, कन्वेक्स मिरर में कैसा होगा और कनकेव मिरर में कैसा होगा, वो सारी चीज़ें हमें दी हुई है। आप एक बार इस डाटा को देख सकते हो। इसमें कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, वैसे इसमें डाउट होना ना चाहिए, होना नहीं चाहिए। You can see it, आप इसको पहले से भी जानते हो। आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखिए तो हमारे पास आता है position, size and nature formed by the spherical mirror. देखिए इमेज जो फॉर्म्ड होगा स्फेरिकल मिरर से, उसका कैसा पोजीशन होगा, नेचर कैसा होगा और किस तरह का वो इमेज फॉर्म होगा। तो देखिए इसके लिए आपने क्लास टेंथ में रे डायग्राम ड्रॉ किया होगा, अलग-अलग तरह के हमने रे डायग्राम्स देखे होंगे और उस रे डायग्राम में देखा होगा कि इमेज कहाँ फॉर्म होता है, किस तरह का फॉर्म होता है। उसको यहाँ पे तो एक हमने इससे दिखाया है, बट मैं आपको एक और इसमें भी दिखा सकता हूँ, दिखा दे रहा हूँ इसको। डायग्राम से आप समझ सकते हो कि कैसे कैसे क्या इमेज फॉर्म होता है। पहले भी आपने टेंथ क्लास में ये इमेज फॉर्मेशन देखा होगा, ये हमने कॉनकेव मिरर के लिए दिखाया है। जब हमारा पोजीशन जो होता है ऑब्जेक्ट का वो इन्फिनिटी पे होता है, पोजीशन जो होता है ऑब्जेक्ट का वो इन्फिनिटी पे होता है, तो इमेज कहाँ पे फॉर्म होगा हमारा, वो फॉर्म होगा हमारा फोकस पे। कैसा नेचर होगा, रियल होगा, इन्वर्टेड होगा एंड डिमिनिश्ड होगा। डिमिनिश्ड का मतलब होता है काफ़ी छोटा होगा। Next, between infinity and the centre of curvature. जब हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं इन्फिनिटी और सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहाँ हमारा ऑब्जेक्ट है, इमेज फॉर्म हो रहा है यहाँ, यानी फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में इमेज फॉर्म होगा। नेचर देखेंगे, रियल होगा, इन्वर्टेड होगा, स्मॉल साइज का होगा। इसके बाद अगर हम इसको रखते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखते हैं हम लोग, तो इमेज सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जब हम इसको रखेंगे तो इसका इमेज कहाँ फॉर्म होगा, इसका इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही फॉर्म होगा। रे डायग्राम में आप देख सकते हो इसका इमेज सेंटर ऑफ कर्वेचर पे फॉर्म होगा। कैसा होगा, real, inverted and same size का होगा। जैसा हमने ऑब्जेक्ट लिया है उसी साइज का इमेज फॉर्म होगा। फोर्थ में आते हैं हम लोग, तो फोर्थ में हमें क्या बता रहा है कि between the focus and centre of curvature. अभी हमने कहाँ रखा इसको, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में रखा। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस यहाँ पे जब हमने इसको रखा तो इसका इमेज कहाँ फॉर्म हो रहा है हमारा, तो ये इमेज जो फॉर्म हो रहा है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर इन्फिनिटी के बीच में फॉर्म हो रहा है। सी हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर को रिप्रेजेंट कर रहा है और इन्फिनिटी के बीच में हमारे पास यहाँ पे इमेज फॉर्म हो रहा है। आगे देखते हैं हम लोग, तो अगर हम इसको कहाँ रखते हैं, फोकस पे रखते हैं, तो जब फोकस पे रखेंगे तब कहाँ फॉर्म होगा, देखिए ये रहा हमारा फोकस पे हमने रख दिया इसको और फोकस से ये लाइट जा रहा है इधर, एक लाइट इधर जा रहा है, तो ये दोनों लाइट जो जा रहा है ये दोनों मिलके जब रिफ्लेक्ट हो रहा है तो जाके कहाँ मिलेगा, एट इन्फिनिटी, क्योंकि फोकस से जो भी लाइट जाता है वो रिफ्लेक्ट होने के बाद इन्फिनिटी पे जाके मिलता है। तो यहाँ पे जो इमेज फॉर्म होगा वो कहाँ पे फॉर्म होगा, इन्फिनिटी पे। कैसा होगा, real, inverted and very large, बहुत बड़ा होगा। देखिए यहाँ पे जितना अभी तक हमने केस देखा, ये चारों केस, पांचों केस, एक दो तीन चार और ये पाँच एट फोकस तक का, ये पांचों केस में हमने क्या देखा कि इमेज जो है हमारा वो हमेशा रियल फॉर्म हो रहा है, यानी एक्चुअल में लाइट एक दूसरे को कट कर रहा है और इमेज फॉर्म हो रहा है। और फिफ्थ केस में हम देख रहे हैं कि between focus and pole, focus और पोल के बीच में हम लोग रखते हैं तो कहाँ फॉर्म होगा ये? जब हम इसको फोकस और पोल के बीच में रख रहे हैं तो इसका इमेज फॉर्म होगा आपको, इसका इमेज फॉर्म होगा कहाँ पे? बिहाइंड द मिरर, मिरर के पीछे इमेज फॉर्म हो रहा है। यहाँ देखिएगा ये इमेज जो फॉर्म होगा इधर कहीं पे पीछे फॉर्म होगा, ठीक है। कैसा होगा? Erect, virtual and enlarge. Inverted उस समय से उल्टा हो रहा था, अभी ये सीधा हो गया, वर्चुअल हो गया और एनलार्ज बड़ा होगा ऑब्जेक्ट से। यही एक केस होता है इसमें जिसमें इरेक्ट फॉर्म हो रहा है जब हम उसको फोकस और पोल के बीच में रखते हैं। ये आप शुरू से देखते आ रहे हो। अब हम लोग आगे देखते हैं। देखिए तो यहाँ पे हमने इन सारे पॉइंट्स को देख लिया। कनकेव मिरर में हमारा कहाँ कहाँ इमेज फॉर्म हो रहा है ये पूरा का पूरा हमने देख लिया, कब कहाँ रखा। इसमें सब में आपको दिख रहा है कि इन फाइव पॉइंट्स में आपको रियल मिल रहा है, एक में केवल वर्चुअल मिल रहा है और एक में ही ये इरेक्ट मिल रहा है यहाँ पे जब हम उसको पोल एंड फोकस के बीच में रख रहे हैं। इसमें एक और चीज़ आप देखोगे कि जैसे जैसे हमारा ऑब्जेक्ट मिरर से नज़दीक आ रहा है वैसे वैसे इसका इमेज शिफ्ट होते जा रहा है। यानी जो ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है अगर वो आगे की तरफ हम उसको पॉजिटिव लेते हैं तो इमेज जस्ट उसके अपोजिट वेलोसिटी में जा रहा है। आगे हम लोग इसको एनालाइज करेंगे, वेलोसिटी जब निकालेंगे इमेज और ऑब्जेक्ट का, वो आपके लिए नया होगा क्योंकि वो आपने क्लास टेंथ में नहीं पढ़ा है। यहाँ तक ये सारी चीज़ें आपने टेंथ में पढ़ी होगी, ये एक तरह से आपका रिवीजन है, सो इसको आप फास्ट करके भी देख सकते हो। आगे देखते हैं कन्वेक्स मिरर। तो कन्वेक्स मिरर में हम केस क्या है, दो केस को हम लोग लेते हैं, एक इन्फिनिटी का, एक लेते हैं हम लोग इन्फिनिटी का, दूसरा लेते हैं anywhere between the infinity and pole. यही दो केस हम यूज़ करते हैं। मतलब एनीवेयर इन्फिनिटी और पोल के बीच में आप रखोगे तो एक ही तरह का इमेज फॉर्म होगा। इन्फिनिटी पे जब हम लोग रखते हैं यानी यू को इन्फिनिटी कर दिया हमने तो हमारा इमेज कहाँ पे फॉर्म होगा, फोकस पे, यानी वी जो होगा फोकस के बराबर हो जाएगा। एम यहाँ मैग्निफिकेशन को दिखा रहा है, एम लेस देन वन हो जाएगा, एम लेस देन वन हो जाएगा, आपका इमेज जो होगा वो काफ़ी छोटा होगा, वर्चुअल होगा, इरेक्ट होगा। उसके बाद anywhere between the infinity and pole, infinity और पोल के बीच में कहीं पे भी रखेंगे हम लोग तो इमेज कहाँ फॉर्म होगा, between pole and focus, pole and focus के बीच में ये हो गया आपका पोल, ये हो गया फोकस, इस दोनों के बीच में इमेज फॉर्म होगा, वर्चुअल होगा, इरेक्ट होगा। देखिए इसमें दोनों केस में हमारे पास दोनों कन्वेक्स मिरर में दोनों में वर्चुअल हो रहा है, दोनों में इरेक्ट हो रहा है, दोनों में छोटा ही इमेज फॉर्म हो रहा है, इसमें बड़ा इमेज फॉर्म नहीं हो रहा है, मैग्नीफाइड नहीं हो रहा है। हमेशा m जो है लेस देन वन है, m लेस देन वन क्यों है आगे हमें मिल जाएगा वो चीज़ें भी। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, नोट्स हैं जो हमको ध्यान रखने होंगे। पहला पॉइंट क्या बता रहा है, देखिए in case of Convex mirror, the as the object move away from the mirror the image become smaller and move closer to the focus. In case of convex mirror, convex mirror की बात बता रहा है कि as object move away from the mirror, object को अगर यहाँ पे हम ये मिरर है और इस मिरर से, सॉरी ये हमारे पास एक मिरर है और कौन सा मिरर है ये, कॉन्वेक्स मिरर, तो ये हो गया हमारा कॉन्वेक्स मिरर। और इस मिरर से ऑब्जेक्ट को जैसे जैसे हम दूर लेके जा रहे हैं, away from the mirror, the image become smaller, जो इमेज इस साइड बन रहा है वो छोटा होते चला जाएगा and move closer to the focus, और वो वैसे वैसे फोकस की तरफ चलता जाएगा। दूसरी बात, image formed by the mirror do not show any chromatic aberrations, किसी भी तरह का क्रोमेटिक एब्रिएशंस को वो शो नहीं करता। For convex mirror maximum image distance is its focal length. Convex mirror के केस में जो इमेज का मैक्सिमम डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, फोकल, क्योंकि हमने पहले भी देखा कि बिटवीन पोल एंड फोकस के बीच में वो फॉर्म ही हो रहा है, और जब पोल और फोकस के बीच में फॉर्म हो रहा है तो वो मैक्सिमम इमेज, मैक्सिमम जो डिस्टेंस लेगा वो अपने फोकस को ही लेगा, उससे ज़्यादा उसका मैक्सिमम डिस्टेंस नहीं होगा। In concave mirror minimum distance between a real object and its real image is zero. Minimum distance between a real object and its real image, real object और रियल इमेज के बीच का जो मिनिमम डिस्टेंस है वो जीरो। क्यों हो रहा है ऐसा? When u equal to v and two F, मतलब हमें देखने को मिला कि u और v दोनों बराबर। कब हो रहा है ये दोनों मिनिमम डिस्टेंस? क्योंकि एक समय आप देख रहे हो कि रियल इमेज बन रहा है कब, जब दोनों सेंटर ऑफ कर्वेचर पे आ रहे हैं, और सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जब दोनों आ रहे हैं तो दोनों के बीच का डिस्टेंस, इमेज और ऑब्जेक्ट के बीच का अगर डिस्टेंस देखें तो वो मिनिमम है, और वो मिनिमम कितना है, ज़ीरो है। तो ये सारा ऑब्जर्वेशन जो है वो हमने ये सारा कुछ देखने के बाद, पढ़ने के बाद ये सारा ऑब्जर्वेशंस हमने निकाला ये इमेज फॉर्मेशंस का कि कैसे कैसे इमेज फॉर्म होगा। अब आते हैं, देखिए ये जो है हमारे पास मिरर फार्मूला, इसका डेरिवेशंस भी है, बट यहाँ मैं डेरिवेशंस को आपको नहीं बता रहा हूँ, डेरिवेशंस के लिए मैं अलग से बताऊँगा आपको, आपको बताऊँगा, सो उसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ बस आप फार्मूला को देखो। फार्मूला क्या होता है पहले से आपको पता है, one by F equal to one by B plus one by U. ये फार्मूला होता है हमारा मिरर का, जिसको हम लोग बोलते हैं मिरर फार्मूला। अब इस मिरर फार्मूले में एक देखिए इसमें एफ क्या है, फोकल लेंथ, वी क्या है, इमेज डिस्टेंस, यू क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। अब न्यूटन जो थे उनका एक छोटा सा फॉर्मूला था इससे रिलेटेड। देखिए क्या बताया उन्होंने कि if the object distance x one and the image distance x two are measure from the focus instead of the pole, अगर हम इमेज डिस्टेंस और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को फोकस के साथ, फोकस से मेज़र करते हैं, हमेशा हम उसको पोल से मेज़र करते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर हम उसको फोकस से मेज़र करेंगे तो क्या होगा, उनके उसके बारे में इन्होंने बताया। तो जब हम उसको फोकस से मेज़र करेंगे, तो जब फोकस से मेज़र करेंगे तो हमारे पास ये पूरा का पूरा जो फोकस का स्क्वायर होगा वो दोनों के मल्टीपल के बराबर होगा। यानी ये जो दिखा रहा है हमारे पास ये वाला रिलेशन सेटिस्फाई करेगा। फोकस के स्क्वायर कर देंगे हम लोग और ये x1 और x2 को मल्टीप्लाई कर देंगे, ये दोनों बराबर होगा। कब? जब हम इन दोनों को कहाँ से मेजर करेंगे, measure from the focus instead of pole. Pole के, पोल की जगह पे हम उसको कहाँ से मेजर कर रहे हैं, फोकस से, तब ये इन चीज़ों को फॉलो करेगा। चलिए देखते हैं मैग्नीफिकेशन के बारे में। पहले तो हम लोग ये समझ लें कि मैग्नीफिकेशन होता क्या है। तो अगर हम मैग्नीफिकेशन की बात करें, इसका भी डेरिवेशन हम लोग पढ़ेंगे, बट यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट मैग्नीफिकेशन के बारे में समझते हैं। तो मैग्नीफिकेशन में बोला जाता है कि किसी भी चीज़ को, जैसे इफ़ हम ऐसे बोल सकते हैं, if a thin object of a linear size O situated vertically on a axis of a mirror at a distance u from the pole and it image of a size I is formed at a distance v. Magnification is defined as the ratio of size of image to the size of object. मतलब किसी भी डिस्टेंस, इसको इस तरह से आप समझिए कि मैग्नीफिकेशन हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं। किसी भी डिस्टेंस पे कोई चीज़ रखा हुआ है तो साइज ऑफ जो इमेज है और साइज ऑफ जो ऑब्जेक्ट है उस दोनों का जो रेशियो होता है उसको हम लोग बोलते हैं मैग्नीफिकेशन। अब इस मैग्नीफिकेशन को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। एक मैग्नीफिकेशन होता है लीनियर मैग्नीफिकेशन और दूसरा होता है एरियल मैग्नीफिकेशन। इस एरियल मैग्नीफिकेशन का एक और नाम होता है सुपरफिशियल मैग्नीफिकेशन। क्या नाम होता है? Superficial, F I C A L, superficial magnification. इसका एक और नाम होता है, वो होता है सुपरफिशियल मैग्नीफिकेशन। एरियल मैग्नीफिकेशन को हम लोग सुपरफिशियल मैग्नीफिकेशन के नाम से भी जानते हैं। लीनियर मैग्नीफिकेशन को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। आपने टेंथ क्लास में केवल सिंपल मैग्नीफिकेशन पढ़ा है, लीनियर, एरियल ये सब नहीं पढ़ा है, इसीलिए इसको ध्यान से देखना है। तो इस मैग्नीफिकेशन को हम दो, लीनियर मैग्नीफिकेशन को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक होता है हमारा ट्रांसवर्स मैग्नीफिकेशन और दूसरा होता है लॉन्गिट्यूडनल। अब ट्रांसवर्स क्या होता है कि when a object is placed perpendicular to the principal axis then linear magnification is called lateral और ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन। ऑब्जेक्ट को जब हमने परपेंडिकुलरली प्लेस किया है किस पे, प्रिंसिपल एक्सिस के, तो वहाँ पे जो मैग्निफिकेशन, जैसे ये देखिए ये हो गया मिरर, ये हो गया मिरर, यहाँ पे ये प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ ऑब्जेक्ट को प्लेस कर दिया, तो ये ऑब्जेक्ट कैसे है, 90 डिग्री का एंगल बना रहा है प्रिंसिपल एक्सिस के साथ, तो इसको हमने इस, इसको हमने प्लेस कर दिया परपेंडिकुलरली, और यहाँ पे जो मैग्निफिकेशन हम लोग फाइंड आउट करेंगे उस मैग्निफिकेशन को बोलेंगे हम लोग ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन या लेटरल मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन हमेशा ध्यान रखना है। दूसरा, और इसमें क्या है देखिए, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, फार्मूला तो हमारे पास वही है, फार्मूला में कोई चेंजेस नहीं है। ये है इमेज साइज, ये है ऑब्जेक्ट का साइज। ऊपर में जो भी होगा हमारा साइज ऑफ इमेज होगा, नीचे में साइज ऑफ ऑब्जेक्ट होगा। यहाँ पे ये मिस्टेक है, इसके लिए सॉरी, यहाँ साइज ऑफ जो ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है यहाँ होगा साइज ऑफ इमेज और नीचे जो होगा साइज ऑफ ऑब्जेक्ट होगा। इसको आप लोग सही कर लीजिएगा, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट यहाँ पे गलत है। यहाँ ऊपर में होगा size of object, size of image और नीचे होगा साइज ऑफ ऑब्जेक्ट। तो ये जो पार्ट है ये वाला मैग्निफिकेशन हम लोग इसको बोलते हैं। अब तो मैग्निफिकेशन हमने समझा, मैग्निफिकेशन को हमने कितने पार्ट में डिवाइड किया वो भी देखा। तो जो साइज ऑफ ऑब्जेक्ट जहाँ पे हमने लिखा हुआ है वहाँ साइज ऑफ ऑब्जेक्ट ना होके साइज ऑफ इमेज होगा। अब आगे देखिए, आगे जो हमने देखा कि ये तो हमें मिल गया मैग्निफिकेशन ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल। तो ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल में क्या होगा, फॉर्मूला अगर देखें तो फॉर्मूला यहाँ पे क्या जा रहा है, ट्रांसवर्स में आई बाई ओ, आई इंडिकेट कर रहा है इमेज को, ओ इंडिकेट कर रहा है किसको, ऑब्जेक्ट को। यहाँ फिर वी बाई यू, तो we indicate कर रहा है आपको इमेज, इमेज के डिस्टेंस को, you indicate कर रहा है ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को। इसको दूसरे फॉर्म में हम लोग रखते हैं तो F by F minus U, F minus V by F, मतलब एक यू के फॉर्म में आ गया, एक वी के फॉर्म में आ गया। ये आप सारे फॉर्मूले को याद रखना है, ये पूरा फॉर्मूला आपको याद रखना है। Always use the sign convention while solving the problem. जब भी आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करना होगा आप हमेशा साइन कन्वेंशन यूज़ करोगे। उसके बाद क्या बोला जा रहा है कि when object lies along the principal axis then its longitudinal magnification. जब ऑब्जेक्ट को हमने प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग लाई कर दिया, जैसे ये हो गया हमारे पास, सॉरी ये हो गया हमारे पास मिरर, ये हमने एक ले लिया मिरर, और यहाँ हमारे पास एक्सिस हो गया प्रिंसिपल, और इसी के अलोंग ये हो गया ऑब्जेक्ट।
ऐसे हमने ऑब्जेक्ट को यहाँ पे लगा दिया। तो ये जो हमने ऑब्जेक्ट को यहाँ पे लगाया, ये वाला, ये कलर आपको दिखा रहा है, ये ऑब्जेक्ट को। तो ये जो ऑब्जेक्ट को हमने लगा दिया, तो ये ऑब्जेक्ट कैसे है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के लॉन्गिट्यूडनल है। तो यहाँ जो मैग्निफिकेशन हमको मिलेगा उसको बोलते हैं हम लोग लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन। फार्मूला इसका भी सेम होगा, image size by object size. और यहाँ पे अगर हम ये we to जो रिप्रेजेंट कर रहा है इमेज के फाइनल पोजीशन को फ्रॉम पोल, वी वन रिप्रेजेंट कर रहा है इमेज के इनिशियल पोजीशन को पोल से। देखिए कैसे फाइनल और इनिशियल, यहाँ पे देखिए ये हो गया इमेज, ये हमने इमेज को ले लिया, ये इसका एक्सिस, यहाँ हमने ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ये अब ये हो गया इसका you one final position, ये हो गया इसका, सॉरी ये हो गया फाइनल पोजीशन, ये हो गया इनिशियल। पोल से जो इनिशियल डिस्टेंस है इसको you one, और पोल से जो दूसरा डिस्टेंस आ रहा था उसको हमने you to से रिप्रेजेंट किया। यहाँ पे ये था you one, ये था you to. तो इसको हम लोग बोलते हैं, ये पोल है हमारे पास, ये है पोल। तो ये जो डिस्टेंस है इसको हमने रिप्रेजेंट कर दिया you one से, इसको रिप्रेजेंट कर दिया you to से। तो वहाँ U two minus U one. Similarly अगर यहाँ पे हम भी रखें तो भी में क्या आ जाएगा, यहाँ हो जाएगा we to. अगर हम भी रखते हैं तो ये हो गया ऑब्जेक्ट, ये हो जाएगा we to और ये हो जाएगा we one. तो ये डिस्टेंस उसी को वो दिखा रहा है। जब आप माइनस कर दोगे तो उसका साइज मिल जाएगा। अगर ऑब्जेक्ट काफ़ी छोटा है तो इसको हम लोग डेरिवेटिव के फॉर्म में ले लेते हैं, जो ये दिखा रहा है D V by D U with minus sign. और यहाँ पे हमारे पास मैग्निफिकेशन को स्क्वायर्स में, ये हमने लीनियर मैग्निफिकेशन को ही लिया यहाँ पे, और ये फार्मूला हमारे पास है। ये कब आता है, देखिए जो हमारे पास फार्मूला है mirror equation one by V minus one by U equal to one by F, ये है फार्मूला, सॉरी प्लस, तो ये है फार्मूला हमारे पास। अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विथ रिस्पेक्ट टू एफ तो हमारे पास ये इक्वेशन निकल के आता है, और यहाँ से हमें एक नया रिलेशंस मिल जाता है किसका, को हम लोग जब कर देते हैं तो ये आ जाता है। आगे हम लोग देखते हैं दूसरा जो आता है हमारे पास, ये कौन सा मैग्निफिकेशन है, ये एरियल मैग्निफिकेशन। अब ये एरियल मैग्निफिकेशन क्या होता है इसको समझेंगे। देखिए जब टू डी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, कोई भी टू डी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो ये एरियल मैग्निफिकेशन का कॉन्सेप्ट आएगा। इसका फॉर्मूला क्या होता है, area of image by area of object. ऊपर वाला जो दिखा रहा है एरिया ऑफ इमेज को, नीचे वाला रिप्रेजेंट कर रहा है एरिया ऑफ ऑब्जेक्ट को। तो एरिया ऑफ इमेज निकालने के लिए हमने ये तो ए इंटू बी ले लिया, मतलब ये हो गया हमारा ओरिजिनल ऑब्जेक्ट का एरिया। और यहाँ पे अगर ये मैग्नीफाई हो गया तो कितना से मैग्नीफाई होगा, एम से, ये कितना से मैग्नीफाई, एम से। तो ये इसका लेंथ, ये इसका विड्थ, यहाँ से हमने ले लिया M A into M B divided by A B. तो यहाँ से हमें मिल जाता है क्या, एरियल मैग्नीफिकेशन। और एरियल मैग्नीफिकेशन का वैल्यू ये आ जाता है। अब इसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं A of image by A of object. यहाँ तक ये था हमारा मैग्नीफिकेशन का टर्म। यहाँ तक हमने मैग्नीफिकेशन को देखा। देखिए इसमें क्या दिया है कि ऑल्सो लेंथ ऑफ इमेज, अगर हमें लेंथ ऑफ इमेज निकालना है तब हम ये फार्मूला यूज़ कर सकते हैं, V by U, V by U का square into length of object. जो भी लेंथ ऑफ उसका ऑब्जेक्ट है we by you से आप कर लोगे तो आपको लेंथ ऑफ इमेज मिल जाएगा। यहाँ पे उसे फार्मूला को हमने लिख दिया L I equal to V by U को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, तो वी बाई यू को हम यहाँ पे मैग्नीफिकेशन के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक हमने देखा कि ये लॉन्गिट्यूडनल मैग्नीफिकेशन क्या होता है और एरियल मैग्नीफिकेशन क्या होता है। ये सारी चीज़ें हमने मैग्नीफिकेशन।